Hello student, welcome to my YouTube channel. अगर दोस्तों आप लोग भी Bihar Board Class 10th का एग्जाम 2023 में देने वाले हैं तो दोस्तों देखिए ये वीडियो हम साइंस के लेकर आए हैं। और दोस्तों मैं बता दूं कि दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद आपका 20 से 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन 100% आपका फिक्स हो जाएगा, इसी में क्या आएगा, ठीक है। अगर आप लोग को विश्वास नहीं है तो देखिए दोस्तों आप लोग को 15 ये नवंबर से आप लोग को एग्जाम है होने वाला है class 10th का सेंटअप एग्जाम, ठीक है। आपका जो एग्जाम होने वाला रहेगा ना 2023 में जिस तरीके से होगा उसी टाइप का ये सेंटअप एग्जाम होता है। तो दोस्तों इन साल भी 15 नवंबर से आपका चालू होने वाला है। तो देखिए दोस्तों आप लोग जाकर वहां पर मिला सकते हैं कि ये वीडियो से क्वेश्चन आया है कि नहीं है, ठीक है। मैं 100% गारंटी देता हूं दोस्तों कि ये वीडियो देखिएगा तो दोस्तों आपका 20 से 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन उसमें आराम से लड़ेगा, ठीक है। तो देखिए दोस्तों आप लोग शुरू से लेकर अंत तक देखिए। अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहले बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल आइकन दबा लेंगे। चलिए दोस्तों देखिए हमारे पास पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जिस वस्तु से प्रकाश निकलता है उसे कहा जाता है। कितना मस्त क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट ये सवाल है, आने लायक है, ठीक है। देखिए दोस्तों ये सवाल का आंसर जो आंसर होगा इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर प्रकाश स्रोत, यानी कि ऑप्शन ए सही है, बिल्कुल आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा। चलिए दो नंबर क्वेश्चन देखिए, दो नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है ना कि खतरे के संकेत का प्रकाश किस रंग का होता है, ठीक है। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट ये सवाल है, बहुत ही आसान है दोस्तों, आप लोग को मालूम ही होगा। खतरे के लिए आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। लाल के लिए संकेत यानी कि आपका सूचित किया जाता है, खतरे के लिए लाल से सूचित किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, थ्री नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ऑप्शन नंबर थ्री है क्वेश्चन नंबर एक जूल और एक सेकंड के अनुपात को क्या कहते हैं। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट ये सवाल है। ये देखिए थ्री का जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल वन, यानी कि वन वाट कहा जाता है, यानी कि आपका डी ऑप्शन सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, चार नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि चुंबकों के सजातीय ध्रुवों के बीच परस्पर देखिए क्या होता है। तो देखिए दोस्तों आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बिल्कुल आपका हंड्रेड परसेंट सही, प्रतिकर्षण होता है, ठीक है। क्या होता है? प्रतिकर्षण होता है, प्रतिकर्षण। चलिए आप लोग ध्यान रखेंगे, चार नंबर हो गया। चलिए फाइव नंबर क्वेश्चन को देखिए दोस्तों, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट ये सवाल है। फाइव है हमारे पास कि विद्युत मोटर परिवर्तित करता है। बहुत बार ये सवाल को पूछा जा चुका है। तो देखिए आपका जो राइट आंसर होगा फाइव का ऑप्शन नंबर बिल्कुल right answer option number B होगा दोस्तों, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तन कर देता है, ठीक है। इसका आप लोग ध्यान रखेंगे, ये सवाल को बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट ये वीवीआई ऑब्जेक्टिव है। चलिए अगला क्वेश्चन देखने से पहले दोस्तों अगर आप लोग लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग लाइक कर दीजिए। देखिए दोस्तों आप आपका सवाल है सिक्स नंबर सवाल कर रहा है कि लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक, बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट ये सवाल है, लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक, ठीक है। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए, इसका जो राइट आंसर होगा मीटर इनवर्स होगा। क्या होगा? मीटर इनवर्स, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है। चलिए लेंस इन लेंस का एसआई मात्रक होता है दोस्तों, ठीक है, लेंस का क्षमता का एसआई मात्रक मीटर इनवर्स आप लोग याद रखेंगे। चलिए सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए कि प्रकाश का तरंग, ठीक है, प्रकाश का रंग, ठीक है, प्रकाश का रंग नीला क्यों प्रतीत होता है? बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी सवाल है। सेवन का आपका जो बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका बी राइट आंसर होगा, प्रकाश के प्रति प्रकीर्णन के कारण जो होता है ना प्रकाश का रंग नीला दिखाई देता है आकाश में। चलिए अगला देखेंगे एट नंबर क्वेश्चन कह रहा है हमारे पास कि विद्युत चुंबकीय प्रेरक की खोज किसने की थी? ठीक है, बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट ये सवाल है, विद्युत चुंबकीय प्रेरक की खोज दोस्तों देखिए आपका एट का बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही फैराडे ने किया था, यानी कि ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही है। चलिए नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए दोस्तों, देखिए नाइन नंबर है कि प्रतिबिंब का आकार हमेशा वस्तु के बराबर है तो दर्पण होगा। वस्तु के बराबर है तो दोस्तों दर्पण कैसा होगा? देखिए उत्तल होगा या अवतल होगा या समतल या समतल उत्तल दोनों। तीन का जो राइट आंसर होगा ना दोस्तों नाइन का, नाइन का आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही ऑप्शन नंबर सी होगा, समतल होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, टेन नंबर क्या कर रहा है कि हमारे पास एक किलो वाट बराबर होता है, एक किलो वाट बराबर होता है। तो देखिए आपका टेन का बिल्कुल राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर दस का ऑप्शन आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ए सही है, तीन पॉइंट सिक्स गुने दस के पावर छः जूल होता है ना आपका एक किलो वाट के बराबर होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, ग्यारह नंबर दोस्तों कह रहा है कि हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति की जाती है वह है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों जो ग्यारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, क्योंकि हमारे घर में जो है ना बीस दो सौ बीस वोल्ट पर प्रतिवर्ती धारा होती है, आप लोग याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, बारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अवतल दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की होती है, ठीक है। अवतल दर्पण की फोकस दूरी जो होती है उसकी वक्रता त्रिज्या की क्या होता है? देखिए बारह का जो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा दोस्तों, आधी होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, तेरह नंबर दोस्तों देखिए क्या कह रहा है ना कि नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है, ठीक है, कौन सा दृष्टि दोष होता है। तेरह का आपका देखिए बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही ऑप्शन नंबर ये होगा, निकट दृष्टि दोष होता है। क्या होता है दोस्तों? निकट दृष्टि दोष होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, चौदह नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा पद जो है ना विद्युत परिपथ में विद्युत शक्ति को निरूपित को नहीं करता है, निरूपित नहीं करता है। तो चलिए दोस्तों देखिए चौदह नंबर का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है।
आई स्क्वायर जो है सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि एक साधारण प्रिज्म कितने सतहों से घिरा होता है? बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट ये सवाल है। एक साधारण प्रिज्म जो है ना कितने सतहों से घिरा होता है? तो देखिए पंद्रह का आपका बिल्कुल राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी होगा, पांच सतहों से घिरा होता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, सत्रह नंबर क्या कह रहा है कि विद्युत बल्ब, ठीक है, विद्युत बल्ब के फिलामेंट किस तत्व का उपयोग होता है? किस तत्व का जो फिलामेंट होता है ना विद्युत बल्ब में, वो किस चीज का होता है? तो देखिए जो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों नाइक्रोम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए अगला देखेंगे दोस्तों, सत्रह नंबर क्या कह रहा है कि अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी, ठीक है, परिवर्तन किया जाता है। अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है। देखिए आपका जो सत्रह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। पश्चिमाभि मांसपेशियों द्वारा जो है ना ये अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी का जो है परिवर्तन किया जाता है। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन देखिए, सल्फेट अर्धहाइड्रेट या दोस्तों हेमाट्राइट्रेट के अन्य नाम है। देखिए अन्य नाम यानी कि दूसरा नाम बता रहा है। अठारह का आपका बिल्कुल right answer option number B हो जाएगा। प्लास्टर ऑफ पेरिस को क्या बोला जाता है? अर्धहाइड्रेट, ठीक है, अच्छा हेमाहाइड्रेट, ठीक है, आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए अगला देख लीजिए दोस्तों, उन्नीस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि ऑक्सीजन यानी कि ओ की परमाणु संख्या है, ऑक्सीजन की परमाणु संख्या बताना है। तो आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि आठ जो है आपका सही है। चलिए बीस नंबर क्वेश्चन देखिए, बीस नंबर क्वेश्चन हमारे पास है दोस्तों, एक पिकोमीटर कितने मीटर के बराबर होता है? एक पिकोमीटर जो है ना कितने मीटर के बराबर होता है तो बताना है। तो दोस्तों देखिए आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं, तो बीस का आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जो है ना ट्वेंटी का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, दस के पावर बारह बारह जो है ना मीटर होता है। चलिए दस के पावर माइनस बारह है, चलिए ध्यान रखेंगे। इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखिए, इक्कीस दोस्तों है हमारे पास एथेनॉल का क्रियाशील मूलक है। तो देखिए दोस्तों क्रियाशील मूलक बताना है इक्कीस का, इक्कीस का आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जो सही है ना ऑप्शन नंबर दोस्तों ए हो जाएगा। दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सही होगा। दोस्तों हाइल्ड दिया है दोस्तों ओ एच, ठीक है। चलिए बाउंड ओ एच है, क्या है दोस्तों बाउंड ओ एच, ध्यान रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला हमारे पास है बाईस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ कहलाते हैं। किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ कहलाते हैं। तो देखिए बाईस का जो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अभिकारक होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, हमारे पास है तेईस नंबर क्या कर रहा है ना कि साधारण नमक, ठीक है, साधारण नमक का रासायनिक सूत्र बताना है। बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट ये सवाल है। तेईस का देखिए जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, एन ए सी एल होगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, चौबीस नंबर है कि निम्नलिखित में कौन सा मुख्यतः बायोगैस है?
बायोगैस बताना है। देखिए चौबीस का जो राइट आंसर होगा ना ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही है। सी एच फोर जो है ना सही ऑप्शन है। चलिए अगला देखेंगे पच्चीस नंबर क्या कर रहा है कि पोटेशियम यानी कि के की परमाणु संख्या क्या है। पोटेशियम यानी के की परमाणु संख्या बताना है तो पच्चीस का आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ऑप्शन ए जो है बिल्कुल सही है। चलिए उन्नीस होगा। चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन देखिए दोस्तों, छब्बीस है तो निम्नलिखित में, ठीक है, कौन दुर्लभ अम्ल है, दुर्लभ अम्ल है। तो देखिए जो राइट आंसर होगा ना छब्बीस का, छब्बीस का आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। डी आपका बिल्कुल सही है। C H three C double H जो है ना सही ऑप्शन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास जो है कि कार्बन क्या है, कार्बन क्या है बताना है। सत्ताईस का आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही ऑप्शन नंबर देखिए ऑप्शन जो है बी सही है, अधातु है जो ना कार्बन क्या है, अधातु है। चलिए अगला देखेंगे अट्ठाईस नंबर क्या कर रहा है हमारे पास क्वेश्चन है कि कौन सा अधातु विद्युत का सुचालक होता है, कौन सा जो अधातु है ना विद्युत का सुचालक होता है। तो अट्ठाईस का देखिए जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा। क्या होगा, ग्रेफाइट जो है ना विद्युत का सुचालक है। चलिए अगला देखेंगे उनतीस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है हमारे पास है कि उनतीस नंबर क्वेश्चन कि आवर्त सारणी में कितने वर्ग हैं, आवर्त सारणी में जो है ना कितने वर्ग हैं। तो उनतीस का देखिए जो राइट आंसर होगा ना ऑप्शन नंबर बिल्कुल आपका, बिल्कुल आपका डी ऑप्शन सही है, अठारह, अठारह जो है ना आपका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे तीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ये उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होगा, उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होगा। तो दोस्तों जो राइट आंसर होगा ना उदासीन विलयन का पीएच मान तीस का आपका बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि सात के बराबर होगा। चलिए दोस्तों देख लीजिए इकतीस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि अभिक्रिया सी यू ओ, ठीक है, और प्लस एच टू से अभिक्रिया कर रहा है कि C U plus H two O में किसका उपचयन होगा, ठीक है। तो देखिए जो राइट आंसर होगा ना इकतीस का, इकतीस का देख लीजिए दोस्तों ऑप्शन नंबर बी आपका एच टू है जो बिल्कुल सही है। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन देखिए, बत्तीस हमारे पास है कि सोडियम की संयोजकता क्या है, सोडियम की संयोजकता बताना है। तो देखिए बत्तीस का आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही ऑप्शन बताए जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। चलिए अगला देख लीजिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि ये कौन सन्य, ठीक है, कौन सा शून्य वर्ग का तत्व है, यानी कि यहाँ पर शून्य वर्ग का होगा, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए कौन सा जो है ना शून्य वर्ग का तत्व है। तो देखिए जो राइट आंसर होगा ना ऑप्शन नंबर आपका जो तैंतीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर हीलियम, यानी कि एच जो है दोस्तों शून्य वर्ग का तत्व है। चलिए अगला देख लीजिए चौंतीस नंबर क्या कह रहा है कि हमारे पास है कि जल दिवस कब मनाया जाता है, जल दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट ये सवाल है, कितना बार ये एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। देखिए आपका बी जो है ना हंड्रेड परसेंट सही है, तेईस मार्च को जल दिवस मनाया जाता है। चलिए पैंतीस नंबर दोस्तों देखिए क्वेश्चन पैंतीस क्या कर रहा है कि किसी परिस्थिति में, ठीक है, तंत्र में ऊर्जा का ग्रहण करने वाले होते हैं। तो देखिए जो राइट आंसर होगा पैंतीस का, पैंतीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, उत्पादक जो है ना सही आंसर है। चलिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन देखिए कि एडिनोसिन, ठीक है, ट्राइफो ट्राइफोस्ट यानी कि एटीपी है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देख लीजिए क्वेश्चन है कि एडोनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है, ट्राइफॉस्फेट जो है, जो राइट आंसर होगा छत्तीस का, आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं, ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर रेडी हो जाएगा, इनमें से सभी जो है ना सही है। चलिए अगला देख लीजिए सैंतीस नंबर क्या कह रहा है कि स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही, उपयुक्त सभी है, यानी कि ऑप्शन सही है। चलिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखिए हमारे पास है कि प्रकाश संश्लेषण द्वारा किसकी प्राप्ति होती है। प्रकाश संश्लेषण द्वारा दोस्तों जो प्राप्ति होती है ना बहुत ही आसान है। अड़तीस का ऑप्शन नंबर दोस्तों ग्लूकोज का प्राप्ति होता है, यानी कि ऑप्शन आपका बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर सी होगा। चलिए अगला देखिए उनचालीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि शुक्राणुओं की मोचन कहाँ होता है, ठीक है, शुक्राणुओं का जो है ना मोचन कहाँ होता है। तो उनचालीस का आपका बिल्कुल सही जो ऑप्शन है, सही जो आपका आंसर है ऑप्शन नंबर बी होगा। क्या होगा? शुक्रवाहिका, जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर शुक्रवाहिका होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों चालीस नंबर कह रहा है हमारे पास ओजोन परत पाया जाता है, ओजोन परत पाया जाता है। चालीस नंबर देख लीजिए, चालीस का आपका जो राइट आंसर होगा ना ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, वायुमंडल के ऊपरी परत सतह में जो है ना ओजोन परत पाया जाता है। चलिए इकतालीस नंबर देख लीजिए, इकतालीस नंबर है हमारे पास अनुवांशिक, ठीक है, आनुवांशिक गुणों का संदेश होता है, ठीक है, अनुवांशिक जो गुणों का संदेश होता है। इकतालीस नंबर का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, डीएनए अणुओं में। क्या होगा? डीएनए अणुओं में। चलिए इकतालीस नंबर हो गया। चलिए बयालीस नंबर देखिए, एक नर हार्मोन है, एक नर हार्मोन है, जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर देखिए, जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बिल्कुल सही आंसर होगा टेस्टोस्टेरोन जो है ना, टेस्टोस्टेरोन जो है राइट आंसर होगा, एक नर हार्मोन है। चलिए तैतालीस नंबर देख लीजिए, तैतालीस जो है आपका शुक्राणु का निर्माण होता है, शुक्राणु का निर्माण होता है। तो देखिए तैतालीस का जो राइट आंसर होगा ना ऑप्शन नंबर ए होगा, वृषण में। चलिए दोस्तों अगला देखेंगे चौवालीस नंबर को क्या कर रहा है कि निम्नलिखित में कौन ट्रिप्सिन एंजाइम का कार्य करता है, ट्रिप्सिन एंजाइम का कार्य करता है। तो देखिए चौवालीस का आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, प्रोटीन का पाचन जो है ना ट्रिप्सिन एंजाइम का कार्य करता है। चलिए पैंतालीस नंबर देखिए दोस्तों, कौन सी बीमारी जो है ना श्वसन तंत्र से संबंधित है, श्वसन तंत्र से संबंधित है। तो देखिए पैंतालीस का आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही, निमोनिया जो है ना श्वसन से संबंधित है। चलिए छियालीस नंबर देख लीजिए कि मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका है। मानव शरीर में जो सबसे लंबी कोशिका है यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही होगा, तंत्रिका कोशिका का। चलिए अगला देख लीजिए सैंतालीस नंबर क्वेश्चन कि टेस्टोस्टेरोन, ठीक है, टेस्टोस्टेरोन जो है ना स्रावित होता है, टेस्टोस्टेरोन जो है स्रावित होता है, थोड़ा नाम टेढ़ा है, ठीक है, आप लोग ध्यान से पढ़ लेंगे दोस्तों। चलिए इसके लिए सॉरी देख लीजिए दोस्तों सैंतालीस का आपका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा विसरण से। चलिए अड़तालीस नंबर क्वेश्चन देखिए और लास्ट क्वेश्चन है कि पराग कण निम्नलिखित में से, ठीक है, किसके अंदर होता है, किसके अंदर बनता है? पराग कण जो है ना दोस्तों, जो पराग कण होता है पराग कोश के अंदर बनता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल सही है। चलिए दोस्तों अगर आप लोग यहाँ तक देखें तो उसके लिए शुक्रिया, धन्यवाद। दोस्तों आप लोग देखिएगा 20 से 25 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं लड़ा तो दोस्तों आप लोग कमेंट जरूर से जरूर कीजिएगा, ठीक है। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों प्लीज़ आप लोग लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बगल का बेल आइकन दबा लेंगे ताकि आप लोग को हर विषय का हर टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। चलिए दोस्तों थैंक्स, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत। इसको जितना हो सके शेयर कीजिए अपने दोस्तों मित्रों में।